इन्होंने लोगों को मरवाया है चुनाव जीतने के लिए। यहाँ पर कट्टर हिंदुत्व को थोपा जा रहा है। ये किस तरह से आप जनता को बांट रहे हो? आपका घर जल रहा है, जो इंटरेस्टेड लोग हैं वो उसमें घी डालेंगे जरूर। हिंदुओं में अभी जो है 18 ईयर्स से नीचे शादियां नहीं हो रही हैं, आप रोक पाए उसको? कोई भी मुद्दा जो है वो लोगों का मुद्दा नहीं है जिस पर चुनाव जीता जा रहा है। डेमोक्रेटिक माइंड डेवलप होता है आंदोलन से। 2014 का जो चुनाव था वो था आपका झूठे वायदे दे के, हर कोई भी वायदा पूरा हुआ नहीं। ये मिली भगत लग रही है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Janhit Awaz और मैं हूं आपके साथ ब्यूटी गिरी। अभी हम JANTAR MANTAR पर मौजूद हैं। यहां पे मणिपुर के लिए जो मणिपुर जल रहा है, कई दिनों से जल रहा है, उसी को लेकर धरना प्रदर्शन हो रहा है। आइए हम बात करते हैं यहाँ कुछ मौजूद लोगों से और जानते हैं कि उनका क्या कहना है इस विषय पर। मणिपुर कई दिनों से लगातार जल रहा है, प्रधानमंत्री, अ, Amit Shah सब चुप है, क्या कहना है आपका?
देखिए, ये एक प्लान्ड कॉन्स्पिरेसी है। जैसे मैंने बताया, ये है किस तरह से जो हमारे समाज में, जो जनता के बीच में जो दीवारें हैं, चाहे वो जात पात की हो, चाहे वो नस्ल की हो, चाहे वो धर्म की हो, उन दीवारों को हवा देना, उनको और ऊंचा करना, लोगों में जो डिवाइड है, जो एकता में दरार है, उसको और आगे करना और बढ़ाना उसको, ताकि 2024 का जो चुनाव आ रहा है, पिछले दोनों चुनाव जो हैं वो मुद्दों पर लड़े नहीं गए थे। 2014 का जो चुनाव था वो था आपका झूठे वायदे दे के, हर कोई भी वायदा पूरा हुआ नहीं, बल्कि उसके अगेंस्ट चले गए। 2019 का जो हुआ वो पुलवामा, जो सत्यपाल मलिक ने और बाकी जितने भी डेमोक्रेटिक माइंडेड लोग जो हैं, जो आंख रखते हैं, उन्होंने उठाया। ये कैसे हो सकता है कि 300 केजी आरडीएक्स लेके आपके साथ साथ एक कार चली जाती है? ये कैसे हो सकता है जबकि कमांडर उसका है, वो खुद कहता है कि एयरलिफ्ट करो, ये खतरे से भरा सफर है, उसको इग्नोर किया जा रहा है। और अल्टीमेटली सत्यपाल मलिक जो अब मुकर हो उठे हैं, उन्होंने ये बता ही दिया कि इन्होंने लोगों को मरवाया है चुनाव जीतने के लिए। ये सत्य मलिक मलिक कहता है, वो BJP का आदमी है।
तो सत्यपाल मलिक ने पहले क्यों कुछ नहीं बोला, अब आके बोल रहे हैं?
वो वो कह रहा है मुझे धमकाया गया, मुझे प्राइम मिनिस्टर ने बोला चुप रहो। ये बताया, ये वीकनेस भी हो सकता है। He is realising it today, वो अलग बात है, लेकिन सवाल तो ये खड़े हो रहे हैं। आपका वेस्ट बंगाल का चुनाव है, आपका बिहार का चुनाव है, उस समय किस तरह से आपका ये जो नक्सलाइट्स पर इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, किस तरह से प्रशांत ये किशोर जो है वो बोल रहा है, किस तरह से चुनाव जीते जा रहे हैं। वो इनका इवेंट मैनेजर था इलेक्शन का। तो सवाल पैदा हो रहा है, कोई भी मुद्दा जो है वो लोगों का मुद्दा नहीं है जिस पर चुनाव जीता जा रहा है। वो इसी तरह से ये अभी यूनिफॉर्म सिविल कोड, अरे जो एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस से जो हमारे देश में अलग-अलग जो धर्म हैं, जाति हैं, खुद हिंदुओं में भी किस तरह से वो जो विषमताएं हैं वो दूर होंगी, वो तो एक डेमोक्रेटिक मूवमेंट से होगा। जब तक लोग खुद एक्सेप्ट नहीं करेंगे, डेमोक्रेटिक रिफॉर्म को एक्सेप्ट नहीं करेंगे खुद, वो ऊपर से थोपा नहीं जाएगा।
तो सर इसमें गलत क्या है? एक राष्ट्र में एक ही कानून हो, सबके लिए सम्मान चीजें हो, तो दिक्कत क्या है?
होगा, होगा, होगा जब लोग जो है उनकी वैसी मानसिकता पैदा हो। That is through only through democratic process, that is through democratic movement, that is through secular movement, that is through जनवादी आंदोलन से ही वो होगा। वो डंडा से नहीं होता है। वो आप कितना कानून बनाइए, हिंदुओं में अभी जो है 18 ईयर्स से नीचे शादियां नहीं हो रही हैं, आप रोक पाए उसको? आप इसको ऑनर किलिंग को रोक पाए? कानून बनाया है, अभी भी हो रहा है। आप हिंदू और मुसलमान में शादी पर अपनी मर्जी से शादी कर रहा है, उसको रोक पाए? उसको तो मार रहे हैं, लिंचिंग हो रहा है। तो ये डेमोक्रेटिक माइंड है। डेमोक्रेटिक माइंड डेवलप होता है आंदोलन से। जैसे यूरोप में रेनेसां हुआ, रेनेसां में वहां पर साइंस की तरजीह हुई, वहां पर डेमोक्रेटिक, अ, ये सेक्युलरिज्म डेवलप हुआ, जड़ें पकड़ी उन्होंने, जो पुराना विश्वास था, अंधविश्वास था, उसको डिफीट दे दिया। ये तो डेमोक्रेटिक मूवमेंट जिसको ग्रेट रेनेसां नवजागरण काल कहते हैं। यहाँ क्या हो रहा है? यहाँ पर कट्टर हिंदुत्व को थोपा जा रहा है और AMERICA में जाके वो डेमोक्रेसी की बात कर रहा है। बात है ये तो विडंबना तो यही है। किसके लिए हो रहा है? हो रहा है लोगों को डिवाइड करो, वोट उनसे किसी तरह से हासिल करो और पूंजीपति वर्ग को, ADANI, अंबानी, टाटा, बिरला को सुनिश्चित ये करो कि पाँच साल के लिए हमें बाधा रहित आपको शासन चलाएँगे। This is the game plan. और ये लोग जानते नहीं हैं। जाति, धर्म और इसमें जो है क्षेत्र के बाद, क्षेत्रतावाद में फंसे हुए लोग जो हैं उसको उलझाया जा रहा है, उसको हवा दिया जा रहा है।
तो सर ये मणिपुर की
ये ये डेमोक्रेसी की बात कर रहे हैं। एक अफराजुल को मारा जा रहा है, कुल्हाड़ी से मारा जा रहा है, दूसरा उसका वीडियो खींच रहा है और पीएम उस पर कोई बात नहीं बोल रहे हैं। क्या हो रहा है ये?
तो सर यही पूछ रही हूँ कि मणिपुर में जो हिंसा हो रही है उसमें BJP को कैसे फायदा हो सकता है?
हाँ।
वो तो नुकसान में जाएगी ना।
BJP का देखिए, मैती समुदाय जो है, जो 53% ऑफ द पॉपुलेशन है, ये डेटा है, वो 10% एरिया को ऑक्यूपाई कर रहा है, दैट इज वैली। बाकी जो 90% एरिया है वो है Kukis, Nagas and other tribes, है ना। उनका अधिकार है उस एरिया पर, उनको खदेड़ा जा रहा है in the interest of corporate houses, ताकि जल, जंगल, जमीन पर अधिकार किया जाए और आदिवासियों को वहाँ से बहिष्कृत किया जाए। उसमें भी तरह तरह का ये क्या एनआरसी का नारा भी वहाँ उठवाया गया, जैसे आसाम में किया, वो नारा भी है। तो वही आइडेंटिफिकेशन, सिटीजन आइडेंटिफिकेशन, ये किस तरह से आप जनता को बांट रहे हो और किस लिए? आपके दिमाग में सिर्फ एक ही बात है, किस तरह से आप पोलराइज करेंगे वोट, आपका इलेक्शन सुनिश्चित होगा।
सर अभी कुछ टाइम पहले ही भारतीय सेना ने एक वीडियो साझा किया, उसमें उसका दावा है कि मणिपुर की महिलाएँ जो हैं वो उग्रवादियों का साथ दे रही हैं, इस पर क्या कहेंगे आप?
आपका घर जल रहा है, जो इंटरेस्टेड लोग हैं वो उसमें घी डालेंगे जरूर। आप घर को जलने क्यों दे रहे हैं? क्या जरूरत है? मैती समुदाय जो है पहले ही तो एडवांस्ड है, उसमें एक तो आप हिंदुत्व की भावना भर रहे हैं। Amit Shah जी गए वहाँ पर, वो पौराणिक कथा जो है महाभारत की कथा बोल रहे हैं वहाँ पर, मतलब हिंदुत्व को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, डेमोक्रेसी की बात नहीं हो रहा है। आप जब ऐसी भावनाएँ पैदा कर रहे हैं एक समुदाय में, तो वो आदिवासियों को कैसे देखेगा जिनका रिलीजन क्रिश्चियनिटी है?
आप ये दीवारें खड़ी कर रहे हैं, उनको और ऊंची बना रहे हैं, क्या होगा? तो जब वहां पर ये नहीं तो ये बताइए, ये जो सशस्त्र बलों से, पैरामिलिट्री फोर्सेस से हथियार छीने गए, ये संभव नहीं हो सकता है। जो हथियारबंद लोग हैं उनसे हथियार कैसे छीने जाएंगे? जो आपके जो ये है जहां पर एम्यूनिशन रखा जाता है, शस्त्रागार जिसको कहते हैं, आर्मरीज जो होते हैं, उस पर हमला कैसे, उसका रखवाली करते हैं, सेना करती है उसका, कैसे हो सकता है ये? ये मिली भगत लग रही है।
सर, मैरी कॉम, मैरी कॉम वहीं से आती है, मणिपुर की ही बेटी है, वो राज्यसभा की मेंबर भी है, क्या वो कुछ नहीं कर रही हैं?
लड़ाओ।
उनको तकलीफ नहीं हो रहा?
मुझे, मैं इस बारे में मुझे जानकारी नहीं है, वो, वो आप उनसे पूछिए ना। मैं, मैं उसके बारे में उस ना, मेरा, मेरा उस पर जानकारी नहीं है।
नहीं, इस पर आपका क्या विचार है?
मैं जो जिसकी जानकारी मुझे नहीं है मैं कैसे बताऊंगा।
जैसे कि देखा आपने, लोगों में काफ़ी आक्रोश है, तकलीफ है, क्योंकि मणिपुर काफ़ी दिनों से जल रहा है। ब-, सरकार इस पर कुछ नहीं कह रही है। BJP, अ, Modi सरकार चुप मौन साधे हुए हैं, जब, जबकि वहां जाते हैं तो हिंदुत्व की राजनीति करते हैं। लोगों में इस, अ, बात का खासा नाराजगी देखने को मिल रहा है। कैमरामैन आशीष के साथ मैं ब्यूटी गिरी, जनहित।